शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने आज पंचकुला में राष्ट्र स्तरीय डिजिटल लर्निंग ई-लेट्स एजुकेशन इनोवेशन समिट का उद्घाटन किया। कार्यक्रम में कोविड के बाद अध्यापन व अध्ययन में सूचना प्रौद्योगिकी के महत्व के पहलुओं पर चर्चा की गई। इस अवसर पर शिक्षा मंत्री ने कहा कि कोविड के बाद हर प्रदेश अपने अध्यापन व अध्ययन के तौर तरीकों पर कार्य कर रहे हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से हमें एक दूसरे की कार्यप्रणाली की जानकारी मिलेगी। उन्होंने कहा कि प्रदेश के बच्चे किसी भी दृष्टि से कमजोर न रहें, इस दिशा में कठोर कदम उठाए जा रहे हैं और अब निजी स्कूलों के विद्यार्थी भी सरकारी स्कूलों में दाखिला ले रहे हैं। शिक्षा मंत्री ने कहा कि संस्कृति मॉडल स्कूल से शिक्षा की गुणवत्ता में और अधिक सुधार आएगा।
वैसे तो मैं एलिट्स को बधाई देता हूँ कि उन्होंने इस प्रकार के कार्यक्रम का आयोजन किया और उस कार्यक्रम में उन्होंने जहाँ हमारे सभी अधिकारी उपस्थित हैं, उसके साथ साथ उन्होंने दूसरे प्रदेश के जो अधिकारी हैं उनको भी यहाँ पे आमंत्रित किया। और मैं समझता हूँ कि इससे बहुत बड़ा लाभ हमें होगा, क्योंकि कोई भी व्यक्ति कंप्लीट नहीं है, हर आदमी को सीखने की ज़रूरत रहती है कहीं से न कहीं से। और पूरे देश में जैसे आज हम कुछ कर रहे हैं, लेकिन पूरे देश में और प्रदेश भी कुछ अलग-अलग कर रहे हैं।
शिक्षा मंत्री ने कहा कि आज की कार्यशाला में जारी की गई डिजिटल लर्निंग पुस्तिका एक उपयोगी दस्तावेज है, जिसमें विश्व भर में हो रहे शिक्षा परिवर्तनों की जानकारी दी गई है। उन्होंने कहा कि इस कार्यक्रम में शिक्षा विशेषज्ञों के सुझावों को शिक्षा नीति के क्रियान्वयन में शामिल किया जाएगा।
डिजिटल लर्निंग पे एक पुस्तक का प्रकाशन वो करते हैं, तो मैं समझता हूँ काफ़ी जानकारी उसमें मिल जाती है कि दुनिया में क्या इस टाइम चल रहा है, और निश्चित तौर से उससे प्रभावित भी होते हैं। और हम देखते भी हैं, हर चीज़ की एक अपनी कैपेसिटी है। ऐसा तो नहीं है कि दुनिया में जो सबसे बेस्ट हो रहा हो हम तुरंत उसको स्वीकार भी कर लेंगे। हमने हर दृष्टि से देखना होता है, पैसे की दृष्टि से भी देखना होता है और अपनी कैपेसिटी भी देखनी होती है कितनी कैपेसिटी हमारी है।